नमस्ते, मैं सौरभ हूं, आप देख रहे हैं The Lallantop. France ने कहा है कि अलगाववाद के संदेह में छिहत्तर मस्जिदों की जांच होगी और अगर सरकार का संदेह सही साबित हुआ तो इन्हें बंद कर दिया जाएगा। France में पिछले दिनों कई आतंकी घटनाएं हुई। पेरिस के एक स्कूल में पैगंबर मोहम्मद का कार्टून दिखाने पर एक टीचर की गला काट कर हत्या और नीस शहर में के चर्च में तीन लोगों की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने इस्लाम को लेकर तल्ख टिप्पणियां की और कहा कि इस्लाम दुनिया भर में संकट में है। इसका मुस्लिम समुदाय में विरोध भी हुआ और फ्रेंच सामानों के बहिष्कार की बात कही जाने लगी। लेकिन मैक्रों ने इस्लामिक कट्टरपंथ पर लगाम लगाने के लिए जरूरी कदम उठाने की बात कही है। France के गृह मंत्री गेराल्ड डारमैनिन ने तीन दिसंबर को आरटीएल रेडियो के साथ एक इंटरव्यू ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, मेरे निर्देशों के बाद सरकारी एजेंसियां अलगाववाद के खिलाफ बड़े पैमाने पर अभूतपूर्व कार्रवाई शुरू करेंगी। आने वाले दिनों में देश में अलग-अलग छिहत्तर मस्जिदों के अलगाववाद के साथ जुड़ाव के शक में जांच की जाएगी और जो भी मस्जिद इस तरह की गतिविधियों में शामिल पाई जाएगी उसे बंद कर दिया जाएगा। डारमैनिन ने कहा कि बिना दस्तावेज वाले छियासठ प्रवासियों को कट्टरपंथ के शक में बाहर निकाला गया है। उन्होंने कहा कि छब्बीस सौ से ज़्यादा मस्जिदों में से छिहत्तर को चिन्हित किया गया है जो France के मूल्यों और इसकी सुरक्षा के लिए खतरा है। उन्होंने कहा, कुछ सधन इलाकों के धार्मिक स्थल एंटी रिपब्लिकन हैं। यहाँ इमामों पर इंटेलिजेंस सर्विस की नज़र है और यहाँ हमारे मूल्यों के खिलाफ डिस्कोर्स चलता है। डारमैनिन ने यह नहीं बताया कि किन-किन धार्मिक स्थलों की जांच होगी। हालांकि समाचार एजेंसी एएफपी के मुताबिक क्षेत्रीय सुरक्षा प्रमुखों को नोट भेजा गया है, जिसमें पेरिस क्षेत्र के सोलह पते और देश के दूसरे भागों के साठ पते शामिल हैं। आपको बता दें कि France में मुस्लिम अल्पसंख्यकों की संख्या पूरे यूरोप में सबसे ज़्यादा है। दो हज़ार पंद्रह में भी शार्ली एब्दो के दफ्तर पर कट्टरपंथियों ने हमला किया था और इसमें बारह लोग मारे गए थे। इसके बाद France में कई और कट्टरपंथी घटनाएं हुई, जिनके बाद से France में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और रेडिकल इस्लाम को लेकर बहस जारी है। अक्टूबर महीने में मैक्रों ने इस्लामिक अलगाववाद की बात कही थी। उन्होंने एक कानून लाने की घोषणा की थी, जिसमें इस्लामिक कट्टरपंथ का मुकाबला करने के लिए France के लैसिते या धर्मनिरपेक्ष मूल्यों को और भी मजबूत बनाने की बात कही गई। मुस्लिम समाज के लोगों का आरोप है कि हाल ही के दिनों में राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर कई मस्जिदें बंद कर दी गई हैं। बाहरी देशों से इमामों के France में आने पर पाबंदी लगाई गई है। स्कूलों और दफ्तरों में हिजाब पहनने पर भी रोक है। मस्जिदों की फंडिंग पर France सरकार की नज़र है। बीस अक्टूबर को France ने पेरिस के बाहर एक मस्जिद बंद करने के निर्देश दिए थे। इसके अलावा France ने दो संगठनों the Muslim charity Baraka City और the collective against Islamophobia in France C C I F को भी बंद किया था। France के इन कदमों की तुलना चीन की तरफ से उइगर मुसलमानों के लिए किए जाने वाले क्रैकडाउन से की जा रही है। आपका इस मसले पर क्या सोचना है? ये जो छिहत्तर मस्जिदों की जांच होने जा रही है उस पर क्या सोचना है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बाकी देखते रहिए The Lallantop.